हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
Hello friends, आज हम pant में मोहरी में डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसके लिए हमने pant के ऊपर वाले हिस्सों को स्टिच कर दिया है। अब हम मोहरी तैयार करने के लिए इसकी मोहरी में पहले लेस लगाएंगे। तो लेस लगाने के लिए हम कपड़े को नीचे से फोल्ड कर देंगे। उसके बाद में हम इस pant से लेस को स्टिच करेंगे। अब हमने pant के नीचे वाले हिस्से को फोल्ड कर दिया है। अब हम लेस को लेंगे और जो हिस्सा हमने फोल्ड किया है उसके ऊपर लेस रखकर लेस की किनार पर सिलाई लगाते हुए कपड़े से स्टिच कर देंगे। लेस को pant से स्टिच करते वक्त हमें ध्यान रखना है कि सिलाई लेस से नीचे ना उतरे, क्योंकि हम लेस के अंदर कोई फैब्रिक नहीं लगाएंगे तो हमें लेस को pant से मजबूती से स्टिच करना होगा। अब लेस pant से स्टिच हो चुकी है। अब हम इसके नीचे जो फैब्रिक लगेगा उसे तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने लगभग साढ़े चार इंच लंबा एक फैब्रिक लिया है और अब हम इस साढ़े चार इंच लंबी पट्टी को लेंगे और स्केल की मदद से तिरछी तिरछी लाइनें खींचेंगे। यहाँ पर लाइनें बराबर एक जैसी खींचनी है, जैसा कि आप video में देख पा रहे हैं कि हम किस तरीके से तिरछी लाइन बना रहे हैं। अब हमने यहाँ पर पूरे फैब्रिक में लाइन खींच ली है। अब हम दूसरे कॉर्नर से अपोजिट साइड में लाइन खींचेंगे, जिससे कि हमें इस लाइन के ऊपर चेक्स मिलेगा। इसी तरीके से अब हम अपोजिट साइड भी लाइनें खींच लेंगे और चेक्स बना लेंगे। आप देख सकते हो कि हमने इस पूरी पट्टी में चेक्स बना लिए हैं। अब हम इसे स्टिच करेंगे। तो स्टिच करने के लिए हम जो चौक वाला हिस्सा है उधर से फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। सिलाई हमें बिल्कुल किनार पर लगानी है, जिससे कि फैब्रिक में pintucks आएंगे। और ध्यान रहे कि हमने जो चौक से लाइन खींची है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। अगर हम इधर उधर सिलाई करेंगे तो हमारी जो चेक्स है वो ख़राब हो सकती है, इसलिए जो चौक वाली लाइन है उसी के ऊपर हम किनार पर सिलाई लगाएंगे। जैसा कि आप video में भी देख पा रहे हैं कि हम किस तरीके से लाइन को फोल्ड करते हुए पूरी पट्टी में सिलाई लगाएंगे।
अब हमने एक साइड की तिरछी लाइनों पर सिलाई लगाकर Pintucks बना दिए हैं। अब जो अपोजिट साइड वाली लाइन है वहाँ पर भी सिलाई लगाकर हम चेक्स को तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से हम पूरी पट्टी में सिलाई लगाते हुए चेक्स बना लेंगे। हमने यहाँ पर पूरी पट्टी में चेक्स बना लिए हैं। अब हम इस पट्टी को पैंट वाले हिस्से से स्टिच करेंगे। तो हमने जो पैंट में लेस स्टिच की थी उसी के नीचे हम इस पट्टी को स्टिच करेंगे। तो इसके लिए हम इसे एक साइड से फोल्ड कर लेंगे ताकि हम इसे लेस से डायरेक्ट स्टिच कर सकें। पट्टी को नीचे से फोल्ड करने के बाद अब हम पट्टी को लेस वाले हिस्से से स्टिच करेंगे। तो जैसा कि हमने पहले पैंट से लेस स्टिच की थी उसी तरीके से अब हम पट्टी को लेस से स्टिच करेंगे। तो लेस वाले हिस्से को ऊपर रखते हुए और जो पट्टी वाला हिस्सा है उसे नीचे रखते हुए सिलाई लगाएंगे और सिलाई लेस की किनार पर लगाएंगे। और याद रहे कि लेस से सिलाई नीचे ना उतरे और सिलाई मजबूती से लगाएं। पट्टी को लेस वाले हिस्से से स्टिच करने के बाद अब हम पट्टी के नीचे लगने वाली फ्रिल तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने दो इंच लंबी एक पट्टी ली है जिसे हमने प्रेस की मदद से बीच से फोल्ड कर लिया है। अब हम इस पट्टी से फ्रिल तैयार करेंगे। तो इसके लिए हम पट्टी में बारीक बारीक सल भर के फ्रिल बनाएंगे। फ्रिल बनाते वक्त हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि फ्रिल के सभी सल एक जैसे हो। अगर आप फ्रिल में बड़े सल भर रहे हो तो सभी सल बड़े ही रखें और अगर आप बारीक भर रहे हो तो सभी सल बारीक ही रखें। हम यहाँ पर बारीक सल भर रहे हैं तो सभी सल को एक जैसे भरकर हम फ्रिल तैयार कर लेंगे।
इसी तरीके से हम पूरी पट्टी में बारीक बारीक सल भर के फ्रिल तैयार कर लेंगे। उसके बाद में हम फ्रिल को पैंट से स्टिच करेंगे। तो हमने जो Pintucks वाली पट्टी स्टिच की थी उसके ऊपर हम फ्रिल को उल्टा रखकर सिलाई लगाएंगे।
फ्रिल को पैंट वाले हिस्से से स्टिच करने के बाद अब हम जो फ्रिल हमने उल्टी रखी है उससे पलटते हुए सीधी कर लेंगे और सिलाई को अंदर की तरफ कर देंगे। उसके बाद में हम फ्रिल के ऊपर से एक सिलाई लगाकर फ्रिल को फिक्स कर देंगे। इससे ना तो फ्रिल पलटेगी और फ्रिल भी मजबूती से लग जाएगी। अब आप देख सकते हो कि हमारी पैंट की डिज़ाइन ऑलमोस्ट कंप्लीट है, लेकिन हम इसे डेकोरेट करेंगे तो उसके लिए हम बारीक वाले वाइट कलर के बिट्स लेंगे और उन्हें इन चेक्स के ऊपर लगाकर पैंट को डेकोरेट करेंगे।
अब हम बीड्स को चेक्स के कॉर्नर पर लगाकर डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर हम चेक्स के एक कॉर्नर पर चार बीड्स लगाकर पैंट डेकोरेट करेंगे। आप देख सकते हो कि वीडियो में हम किस तरीके से बीड्स को चेक्स के ऊपर स्टिच कर रहे हैं। इसी तरीके से सभी चेक्स के ऊपर बीड्स को स्टिच करके पैंट डेकोरेट कर देंगे और उसके बाद में हमारी पैंट कंप्लीट है। यह पैंट डिज़ाइनर लुक देती है और बनाने में भी ज़्यादा टफ नहीं है। अगर आप बिगिनर्स हो और आपको पैंट में डिज़ाइन देना नहीं आता है तो आप इस वीडियो की मदद से आसानी से पैंट में डिज़ाइन डालकर पैंट को डिज़ाइनर लुक दे सकते हो। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर हमने दो चेक्स पर मोती स्टिच कर दिए। इसी तरीके से हम सभी चेक्स पर मोती स्टिच कर देंगे और पैंट को तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हो कि हमारी पैंट पर बीड्स लगने के बाद पैंट कितनी सुंदर दिख रही है।